देखिए हम टैरेस गार्डन के लिए हम घरों में जो सब्ज़ी है, जैसे धनिया है, पुदीना है मिर्ची है, टमाटर है, इन सब के लिए हम गमले लगा, लेकर आएँ, उसकी ज़रूरत नहीं होती है। जैसे बोरियाँ हैं, चावल की पाँच किलो की बोरी आती है, या डिब्बे जो घरों से पंद्रह लीटर के तेल के डिब्बे निकलते हैं, उनमें भी लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी गर्मियों में परेशानी जाती है कि हम गर्मी से उसको कैसे बचाएँ।
पौधों।
तो उसके लिए पहले तो हम आपने देखा वो ग्रीन नेट चलती है, वो भी लगा सकते हैं।
हम्म।
और पानी क्या होता है, धूप से बहुत जल्दी मिट्टी सूख जाती है, छत पे डायरेक्ट धूप आती है। तो उसके लिए हम पौधों में जो भी आपका गमला है उसमें बॉटल में एक छेद करके बॉटल को उसकी जड़ तक गड़ा कर भी भर के हम छोड़ सकते हैं, ताकि उसकी जड़ में नमी बनी रहेगी और पौधा हम हमेशा हरा बना रहेगा। और अगर हम ये चाहें कि हम मिट्टी में धूप ना लगे, उसमें नमी रहे, उसके लिए हम जैसे नारियल के ऊपर की जटाएँ निकलती हैं उनको गमले में बिछा सकते हैं, या सूखे पत्ते आप देखिए तो उनको भी डाल सकते हैं।
जी। हम्म।
आप जैसे पानी डालेंगे तो आपकी मिट्टी में धूप नहीं लगेगी और वो उससे नमी मिट्टी में बनी रहेगी काफ़ी टाइम।
हम्म। सर, ये देखा जाता है कि जब भी हम टैरेस गार्डन तैयार करते हैं या फिर घर का गार्डन जो तैयार करते हैं, गर्मी से सुकून तो वो देता ही है, लेकिन कई बार हम समझ नहीं पाते हैं कि कौन-कौन से पौधे जो होते हैं वो इन परिस्थितियों में बेहतर रह सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। तो उन पौधों के बारे में मैं जानना चाहूँगा।
ये देखिए, ये इस टाइम पे ऑफिस प्लांट जो होते हैं गर्मियों में बहुत ज़्यादा लगाए जाते हैं। जो फूल वाले जैसे पिटोनिया हम लगाए थे, सेवंती जो होती है वो अब इस टाइम पे नहीं लगती है। टमाटर है, गर्मियों में टमाटर भी बहुत आता है तो उसको भी हम लगा सकते हैं। वो भी यही वाटर लेयरिंग से लगा सकते हैं कि आपके टमाटर को भी ठंडक नीचे नमी चाहिए।
हम्म। नमी चाहिए।
तो इस टाइप से हम जो पौधे हैं जैसे कैक्टस के हैं, फ्लोरिया है, है ना, फूल में हम लेंगे तो कन्हेर का पेड़ है, ये सब हम लगा सकते हैं फूल के लिए।
हम्म। जी। कि अक्सर ये देखा जाता है कि पौधों को धूप लगना बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन बहुत सारे लोग अपने घर के अंदर बहुत सारे पौधे रखते हैं और उनको बहुत अच्छे अच्छे तरीके से सजाते हैं घर के अंदर के रखे पौधों को, तो वो कौन-कौन से पौधे होते हैं?
जी जी देखिए, इंडोर प्लांट्स होते हैं वो तो अलग होते हैं। घरों में हम छोटे कैक्टस वैरायटी के जो आते हैं, आप देखिए छोटी छोटी एक ट्रे में लगाकर हम रखते हैं, तो वो सब इंडोर प्लांट्स होते हैं। और हम जो बाहर लगा रहे हैं पिटोनिया जैसे और भी पौधे हैं, तो वो रोज़ है, रोज़ को तो धूप भी चाहिए और ठंडक भी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उसको मतलब जैसे सूरज की रोशनी सब पड़ती है तो रोज़ हमारे बहुत अच्छे होते हैं, वो इंडोर में हम नहीं रख सकते।
मैम, कई बार ये देखा जाता है कि जब भी हम कोई गार्डन या टैरेस गार्डन तैयार करते हैं तो किन-किन बातों का हमें ख़ास तौर से ध्यान रखना चाहिए?
देखिए, सबसे बड़ा तो हमारे जिस जो हम मिट्टी यूज़ कर रहे हैं उसको देखना है कि हम कौन से किस तरह की मिट्टी, और सबसे बड़ा कि पौधा अगर हम बीज से तैयार कर रहे हैं तो हमको डायरेक्ट गमले में, मतलब अगर हम लगाना चाह रहे हैं टमाटर, तो हम टमाटर का पौधा ला के नहीं लगाएं, उसे घर में पहले तैयार करें।
हम्म। हम्म।
अच्छा।
टमाटर काट के भी हम अगर मिट्टी के ऊपर रख कर और बारीक सी उस पर मिट्टी डाल देते हैं तो हमारे पौधे तैयार हो जाते हैं छोटे छोटे।
हम्म।
फिर हम उसको अलग अलग डिवाइड करके लगा सकते हैं।
अच्छा।
और खाद समय समय पर देने के लिए, और मेरे यहाँ तो जैसे कि किचन में सभी लोग किचन में काम करते हैं, उसमें दाल चावल का जो पानी होता है धोकर वो हम अपने पेड़ों में दें। जैसे गुड़हल का पेड़ है, उसमें अगर हम अपने घर का ये सब चाय पत्ती गली हुई है, चावल का पानी है, ये सब पानी को इकट्ठा रखें और उसमें डालें तो पौधे बहुत अच्छे रहते हैं। और गर्मियों में हम ज़्यादा खाद नहीं देते तो इन पानी से पौधे बहुत अच्छे रहते हैं।